नमस्कार साथियों, तो आज है ट्वेंटी थर्ड जुलाई 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स या कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चलिए एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एनबीएफसी सेक्टर की दिग्गज कंपनी Bajaj Finance लिमिटेड की शेयर्स के बारे में। आज देखिए मार्केट के साथ साथ Bajaj Finance के शेयर में भी थोड़ा सा गिरावट देखने को मिला। शेयर आखिर में क्लोजिंग दिया छः हज़ार सात सौ अट्ठाईस रुपये पे, लगभग 2.27% गिरावट के साथ। दोस्तों आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद आउट हुआ कंपनी की क्वार्टर वन की रिजल्ट। चलिए सबसे पहले हम चेक करते हैं कि कंपनी की परफॉर्मेंस कैसा हुआ, उसके ऊपर बेस करके आगे हम चर्चा करेंगे। ओके, तो देखिए यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे क्वार्टरली रिजल्ट ओपन किया। बेसिकली हम ईयर ऑन ईयर साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर को ही कंपेयर करेंगे। शुरू करेंगे लास्ट ईयर से, जून 2023 में, जहाँ पे Bajaj Finance लिमिटेड की टोटल इनकम का नंबर था लगभग बारह हज़ार चार सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए, जो कि इस बार सीधा इंक्रीज होके सोलह हज़ार निन्यानवे करोड़ रुपए पहुंच चुका है। Even quarter on quarter base पे भी एक डिसेंट टाइप की ग्रोथ दोस्तों कंपनी रखा, चौदह हज़ार नौ सौ छब्बीस करोड़ रुपए से बढ़ के सोलह हज़ार निन्यानवे करोड़ रुपए पहुंच चुका है। बट कुछ दिक्कत भी है। दिक्कत कहाँ पे है कि, कि इस कंपनी की जो मार्जिन है वो काफ़ी ज़्यादा लैक कर गया। मतलब अगर आप देखेंगे लास्ट पाँच क्वार्टर में दोस्तों लोएस्ट पॉइंट पे पहुंच चुका है। देखिए बीच में एक बार पैंतीस परसेंट पे आया था, उसके पहले छत्तीस परसेंट था, सैंतीस परसेंट, इस बार चौंतीस परसेंट। तो आप देख सकते हो कि ग्रेजुअली हमें डिक्लाइनिंग देखने को मिला। ये देखिए थर्टी एट से thirty seven, thirty six, thirty five, thirty four. अब देखिए इसके पीछे रीज़न कुछ भी हो सकता है, बिकॉज हाल ही में हमने देखा कि आरबीआई द्वारा बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट करने के कारण काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस हो रहा है, खास करके एनबीएफसी सेक्टर को, और जिसके चलते कंपनी की इनकम में जितना ना ग्रोथ देखने को मिला उसके अकॉर्डिंग प्रॉफिट के अंदर ग्रोथ हमें देखने को नहीं मिला। जहां पे लास्ट ईयर पे कंपनी प्रॉफिट जनरेट किया था लगभग तीन हज़ार चार सौ सैंतीस करोड़ रुपए, वहां से इस बार इंक्रीज तो जरूर हुआ बट उस टाइप की इंक्रीज हमें देखने को नहीं मिला जिस टाइप की इंक्रीज Bajaj Finance में अक्सर होता है कि हर एक साल पे मतलब ईयर ऑन ईयर बेस पे थर्टी परसेंट, थर्टी फाइव परसेंट, तो एक बोल सकते हो कि मिनिमम ग्रोथ हमें देखने को मिला तीन हज़ार नौ सौ बारह करोड़ के आसपास कंपनी नेट प्रॉफिट जनरेट किया, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस में भी एक डिसेंट टाइप का, मतलब कोई बहुत ह्यूज नहीं, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि Bajaj Finance लिमिटेड की इस बार जो एनपीए की परसेंटेज है वो स्लाइटली इंक्रीज भी हुआ, जो कि ईयर ऑन ईयर बेस पे आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। 0.31% से इस बार इंक्रीज होकर 0.38% पे इंक्रीज हुआ। इवन ग्रॉस एनपीए का परसेंटेज भी आप देख सकते हो कि थोड़ा सा यहाँ पे स्लाइटली डिक्रीज हुआ, but quarter on quarter base पे बोथ सेगमेंट पे, चाहे हम ग्रॉस एनपीए की बात करें या नेट एनपीए की बात करें दोस्तों, इंक्रीज हमें देखने को मिला। एनपीए मतलब क्या? नॉन परफॉर्मिंग एसेट, कुछ ऐसा एसेट जो कि देखिए कंपनी के कोई काम की नहीं है, ठीक है, जितना कम रहेगा उतना अच्छा। तो जैसे कि आप देख सकते हो कंपनी की प्रॉफिट इस बार सिर्फ और सिर्फ फोर्टीन परसेंट की ग्रोथ हमें देखने को मिला, बट नेट इंटरेस्ट इनकम यानी कंपनी की एनआई इस बार ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास ग्रो किया। अब देखिए कंपनी की रिजल्ट थोड़ा सा फ्लैट टाइप का हुआ, आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अब यहाँ पे सब कुछ डिपेंड करेगा ना, कल सुबह एक्चुअली ब्रोकरेज द्वारा जो सारे रेटिंग आएगा, जो सारे टारगेट प्राइस दिया जाएगा उसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। तो अगर ठीक ठाक टारगेट मिल गया, ठीक ठाक रेटिंग मिल गया, आई थिंक शेयर में एक अच्छा खासा जंप हो सकता है। अदरवाइज थोड़ा पहले जैसा ही थोड़ा सा ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगा। नीचे की तरफ जो क्रूशियल सपोर्ट लेवल है साढ़े छः हज़ार के आसपास है। अब क्योंकि शेयर हाल ही में हमने देखा सात हज़ार की इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रेक करके नीचे आया, तो सात हज़ार के आसपास एक अच्छा रेजिस्टेंस फेस कर सकता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे एक mid cap company K S B limited के बारे में। बहुत ही कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला शेयर। पहले आप देख लीजिए इसका रिटर्न का <laughs> सॉरी छः महीने पे लगभग फिफ्टी परसेंट की रिटर्न दिया। एक साल की बात करें एक सौ बीस परसेंट की रिटर्न, पाँच साल की बात करें छः सौ चालीस परसेंट की कंसिस्टेंट रिटर्न दिया। तो अच्छी कंपनी है। तो कंपनी ने आज से कुछ आ, महीनों पहले एक्चुअली स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया था, stock split one is to five ratio में, मतलब आज की रेट पे जो शेयर की फेस वैल्यू है दस, उसको कंपनी चेंज करेगा, मतलब कन्वर्ट करेगा दो रुपये में, जिसका आखिरी या आप बोल सकते हो कि एक्स डेट है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई को, यानी आखिरी डेट दोस्तों कल, मतलब कल अगर आपने इसमें परचेस किया चौबीस तारीख को, तो आप ये स्प्लिट पाने के लिए एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे। क्लियर हो चुका है। बाकी देखिए कंपनी अच्छी कंपनी है, बहुत ही प्रॉफिटेबल कंपनी। मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा, किधर गया किधर गया, ये देखिए कंपनी के लास्ट क्वार्टर में मार्जिन थोड़ा सा स्लाइटली ड्रॉप हुआ था, बट अदरवाइज कंपनी की प्रॉफिट की बात करें, रेवेन्यू की बात करें, बहुत अच्छा ग्रोथ हमें देखने को मिला था। ओवरऑल बात करें एक कंप्लीट अच्छी कंपनी है, ठीक है। तो इसको आप चाहे तो थोड़ा सा देख सकते हो। ओके नेक्स्ट दोस्तों Mazagaon Dock. आज तो फिलहाल defence sector, railway sector, renewable sector, बहुत सारे सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिला। Mazagaon Dock की शेयर भी उसके साथ साथ कैसे भी करके पाँच हज़ार के ऊपर टिक गया। बीच में तो हमने देखा था ये डाउनफॉल लगभग पाँच हज़ार रुपये को ब्रेक करके इंटरडे लो टच किया चार हज़ार सात सौ बिरानवे रुपये पे, और कैसे भी करके आप बोल सकते हो पाँच हज़ार के ऊपर क्लोजिंग दे दिया। क्या है वो अलग बात है। आज दोस्तों बाजार क्लोज हो जाने के बाद आ गया एक बड़े खबर। कैसा खबर, आइए देख लेते हैं। यहाँ पे मैं आपके सामने ओपन किया बीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट, जैसे कि आप देख सकते हो। ये खबर आया आज यानी तेईस तारीख को शाम के छः बज के चार मिनट पे। आइए मैं आपको थोड़ा पीडीएफ को आपके सामने ही लाइव ओपन करके दिखा। तो एक्चुअली मैं पहले से ही डाउनलोड करके पढ़ रखा था, तो मेरे पास यहाँ पे पहले से ही मौजूद है, आप चाहे तो खुद भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो न्यूज़ निकल के आया है, एमडीएल यानी Mazagaon Dock लिमिटेड को दोस्तों सरकार की तरफ से नवरत्न की स्टेटस मिल गया। ध्यान से देखिए, इसके पहले इसको मिक्स मत करना, बहुत सारे इन्वेस्टर्स को लगेगा कि ये तो हाल ही में मिला, हाल ही में नहीं, हाल ही में मिला है आपके IREDA को। याद होगा आपको, लगभग एक महीने पहले की बात है, IREDA को नवरत्न की स्टेटस मिला सरकार की तरफ से। इस बार देखिए एमडीएल को मिल गया, एमडीएल को दोस्तों सरकार की तरफ से नवरत्न की स्टेटस मिल गया आज की डेट पे। और ये अपडेट आया आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद, तो मतलब कल के लिए तैयार हो जाइए। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा यानी मार्केट की सेंटीमेंट, तो शेयर में एक अच्छा खासा जंप हो सकता है। अच्छी कंपनी है। अब देखिए प्रॉब्लम इस बात की है कि इस बार बजट में ना डिफेंस का जो कैपेक्स था उसमें कोई चेंजेस नहीं किया। मतलब देखिए थोड़ा उम्मीद था कि थोड़ा सा स्लाइटली इंक्रीज करेगा कैपेक्स, अनफॉर्चुनेटली कोई भी यहाँ पे इंक्रीज तो छोड़िए, कोई भी टच भी नहीं किया डिफेंस सेक्टर के बारे में, ठीक है। तो जिस वजह से हमने देखा शेयर में थोड़ा सा करेक्शन हुआ। अदरवाइज देखिए अच्छा डिमांडिंग सेक्टर, अच्छा ग्रोथ सेक्टर है। आप चाहे तो यहाँ पे होल्ड कर सकते हो आराम से, मतलब आपके पास अगर शेयर है आराम से होल्ड कीजिए, चाहे आप आज लॉस में हो प्रॉफिट में हो, डजेंट मैटर, अच्छी कंपनी है, इतना मैं आपको बोलूँगा, ठीक है। ओके नेक्स्ट दोस्तों Dixon टेक्नोलॉजी। Dixon टेक्नोलॉजी का भाई साहब क्या हुआ, लगातार शेयर में डिक्लाइनिंग, ऊपर से आज बीच में तो शेयर गिरते गिरते लगभग साढ़े दस हज़ार के आसपास भी पहुंच गया था। तो एक्चुअली आज बजट आपने देखा होगा तो यहाँ पे आपने देखा होगा कि बहुत सारे जगह पे काफ़ी चेंजेस किया, कुछ कुछ जगह पे जो एक्स्ट्रा टैक्सेस चार्जेस को एग्जाम्पशन किया, बहुत सारे जगह पे हाइक भी किया है। तो यहाँ पे दोस्तों जो न्यूज़ निकल कर है बजट पे, Dixon tech share fall six percent amid India's plan to cut import duty on mobile phone. Clear हो चुका है, India's plan to cut import duty on mobile phone, और जिसके चलते दोस्तों Dixon को थोड़ा दिक्कत हो सकता है। आप पूछेंगे ऐसे कैसे हो सकता है, देखिए आज की डेट पे क्या हो रहा है, बाहर की जो कंपनी है वो Dixon के साथ आके पार्टनरशिप कर रहा है, उसके साथ साथ मेकिंग इंडियन फ़ोन मैन्युफैक्चर कर रहा है। क्लियर हो चुका है। अब प्रॉब्लम क्या होगा अगर इंपोर्ट ड्यूटी कट किया, क्योंकि देखिए बाहर की जो कंपनी है वो जब इंडिया में खुद बेचने के लिए आता है ना, उसको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा टैक्सेस वगैरह, जीएसटी वगैरह, इंपोर्ट ड्यूटी, ये वो फलाना फलाना देना पड़ता है। ऐसे में अगर इंपोर्ट ड्यूटी दोस्तों कट कर दिया तो मतलब उनका जो चार्जेस वो थोड़ा यहाँ कम हो जाएगा। तो जिसके चलते ये जो हमारे मतलब देसी कंपनी है Dixon टेक्नोलॉजी, इनके जो सेल्स है थोड़ा सा प्रभाव पड़ सकता है। और जिसके चलते एक्चुअली आज हमने देखा कि Dixon की शेयर बीच में तो लगभग साढ़े दस हज़ार के आसपास पहुंच गया था और एट द एंड क्लोजिंग दिया लगभग साढ़े तीन परसेंट नीचे आके। तो देखिए कंपनी वाइज अच्छी कंपनी है। अब देखिए इंपोर्ट ड्यूटी कट किया मतलब ये मत समझ लेना कि जीएसटी भी कट कर दिया, ठीक है। आ, सरकार जो है उतना भी मूर्ख नहीं है, उतना भी बेवकूफ़ मत समझना, ये इंपोर्ट ड्यूटी उतना भी नहीं लगता। तो ये जो भी आज देखने को मिला इंपैक्ट वो टेम्पोररी है, बट परमानेंट में मैं बोलूँगा Dixon अच्छी कंपनी है। वैल्यूएशन थोड़ा एक्सपेंसिव है बट यहाँ पे डिमांड बहुत ज़्यादा है। आज की डेट पे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर खुद गवर्नमेंट सपोर्ट कर रहा है पीएलआई स्कीम्स के थ्रू, आपने देखा होगा आज फिर से पीएलआई स्कीम्स के ऊपर एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट हुआ। तो कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म बेस पे आप चाहे तो जा सकते हो, ठीक है। ओके नेक्स्ट हम बात करेंगे आईपीओस के जीएमपी के बारे में। चलिए फटाफट देख लेते हैं कौन सा आईपीओ कितना परसेंट प्रीमियम चल रहा है। जैसे कि इस spirit stone NSE SME IPO seventeen percent के premium, S A tech software छियासी परसेंट के प्रीमियम, ट्रॉम इंडस्ट्री छियानवे परसेंट के प्रीमियम, अप्रमया इंजीनियरिंग जो कि जीरो जीरो चल रहा है, उसके बाद मैगलम इंफ्रा बिरासी परसेंट के प्रीमियम, चेतना एडुकेशन बारह परसेंट के प्रीमियम, वीवीआईपी इंफ्राटेक अस्सी परसेंट के प्रीमियम, वीएल इंफ्रा प्रोजेक्ट एक सौ तीस परसेंट के प्रीमियम इंक्रीज हो गया, आरएनएफआई सर्विस जो कि छियासठ परसेंट की प्रीमियम, साठ टेलीवेंचर चार परसेंट के प्रीमियम, सैंडस्टार आईपी बहुत जल्दी लिस्ट होगा सैंतीस परसेंट के प्रीमियम, मैकॉप्स टेक्नोलॉजी अठारह परसेंट के प्रीमियम, कटारी इंडस्ट्री एक सौ नौ परसेंट के प्रीमियम चल रहा है ग्रे मार्केट पे। बाकी ऑलमोस्ट दोस्तों आज लिस्ट हो चुका है। ओके नेक्स्ट दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट है IREDA की शेयर्स के बारे में शुरुआत करेंगे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, नेक्स्ट जो वीडियो आएगा साढ़े दस वाली वीडियो लगभग वही दस चालीस के आसपास आपको मिल जाएगा, उसको देखना मत भूलना। उसमें हम मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट को कवर करते हैं, मतलब नेक्स्ट डे बाजार किस तरह मूव कर सकते हैं, पूरे दिन की अपडेट, ग्लोबल मार्केट की अपडेट, ठीक है। तो देखिए आज की डेट पे ना बहुत सारे इन्वेस्टर्स मुझे पूछ रहा था कि सर IREDA के अंदर क्या किया जाए, because share में तो आज साढ़े तीन परसेंट की गिरावट हुआ, इवन रिन्यूएबल सेक्टर के अंदर भी हुआ, N H P C, tata power के अंदर भी गिरावट हुआ। तो ओवरऑल बात करें R E C, P F C, गिरावट तो चारों तरफ हुआ। तो देखिए आज जो IREDA के अंदर गिरावट हुआ ये बेसिकली एक ट्रैप है। अगेन I am repeat, आज जो IREDA इवन बाकी जो रिन्यूएबल सेक्टर की शेयर्स में गिरावट हुआ ये आप सारे रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए एक ट्रैप है, इसमें पैर मत देना। अगेन I am warning, इसके पहले भी बार बार आपको कहा था जब ब्रोकरेज द्वारा इसको डाउनग्रेड किया गया था, आज भी बोलूँगा। क्यों बोल रहा हूँ ऐसा, लॉजिकली पहले चीज़ों को समझिए, क्योंकि आज दोस्तों हो सकता है डिफेंस सेक्टर, आज हो सकता है रेलवे सेक्टर के ऊपर कोई बहुत बड़ा कैपेक्स का अनाउंसमेंट नहीं किया, रिन्यूएबल सेक्टर के केस में ऐसा नहीं हुआ। रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर की केस में 19,100 करोड़ का दोस्तों कैपेक्स का अनाउंसमेंट किया, इतने इन्वेस्टमेंट करेगा। और एक चीज़ आप जान लीजिए जो कि लास्ट ईयर मतलब लास्ट फाइनेंशियल ईयर पे जिसका नंबर था लगभग 7,848 करोड़, इस बार जो कि चेंज करके मतलब और ज़्यादा बढ़ा के इंक्रीज करके 19,100 करोड़ कर दिया। तो आप समझ सकते हो कि कितना बड़ा एलोकेशन यहाँ पे रखा है आपके खास तौर से रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर। ये बात मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये बेसिकली एक ट्रैप है, इसमें पैर मत देना। ये देखिए आज शाम का न्यूज़ है, solar stock to benefit from union budget renewable energy schemes, अलग अलग एक्सपर्ट द्वारा देखिए सेम ही चीज़ बोल रहा है। तो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि इस टाइप की ट्रैप में फंसना मत चाहिए, ठीक है, क्योंकि अक्सर रिटेल इन्वेस्टर से फंस जाता है। देखिए कल के लिए बुधवार के लिए 1,30,000 करोड़ शेयर अभी से वन लग चुका है। आज डिलीवरी रेट थोड़ा लो जरूर था, बट वॉल्यूम में काफ़ी अच्छा इंक्रीज देखने को मिला। तो अच्छी शेयर है, जिनके पास है जरूर होल्ड कीजिए, जिनके पास नहीं है आप चाहे तो यहाँ पे परचेज भी कर सकते हैं। एक अच्छा डिसेंट वैल्यूएशन पे आपको मिल रहा है, ठीक है, ओके। लास्ट एंड आखिरी अपडेट दोस्तों, Titan कंपनी लिमिटेड आज आपने देखा होगा बेसिकली ज्वेलरी सेक्टर के अंदर बहुत अच्छा ग्रोथ देखने को मिला। उसके पीछे रीजन बेसिकली बजट ही है। बजट में कुछ ऐसा अनाउंसमेंट किया कि एफएम मतलब finance minister slashes custom duty on gold and silver. जी हाँ, गोल्ड सिल्वर के ऊपर जो कस्टम ड्यूटी है उसको स्लैश मतलब कट कर दिया, जिसके बाद एक्चुअली कल्याण ज्वेलर्स हो गया, सेनको गोल्ड हो गया, Titan हो गया, ये सारे शेयर में बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। और खास तौर से आप देख लीजिए अभी तो जुलाई अगस्त का महीना चल रहा है, उसके बाद होगा आपका सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, मतलब पूरा का पूरा फेस्टिव सीजन खड़ा है दोस्तों सामने 5 महीने। तो जिस वजह से इस टाइप की शेयर को इग्नोर मत कीजिए। Very important company, very good company, Nifty 50 का शेयर है, डेफिनेटली लॉन्ग टर्म बेस पे आप चाहे तो जा सकते हो, बट एक बात मैं ऐड करूंगा, पेशेंस भी आपके अंदर उतना ही होना चाहिए। क्लियर हो चुका है। बाकी दोस्तों वीडियो को अच्छे लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।